भारत माता की आवाज देलंगना तक महुचनी चाहिए भारत माता की भारत माता की आज की विजय अईतिहासिक है अभुत्पुर्व है आज सबका साथ सबका विकास की भावना जीती है आज विक्सित भारत के आहवान की जीत हुई है आज आत्म निर्भर भारत के संकल्प की जीत हुई है आज वंचीतों को वरियता के विचार की जीत हुई है आज भारत के विकास के लिए राज्यों का विकास इस सोच की जीत हुई है आज इमानदारी पारदर्शिता और तू साथन की जीत हुई है महित बन से सभी मतजाताओं को आजर पुर्वक्त नमन करता हुई मजपने राजस्थान और थर्टिजगर के लोगों ने भाजपा पर भरपूर्श नेया दिखाया है तेलंगना में भी बीजेपी के प्रती समर्थन लगातार बढ़ रहा है यह हम सभी का सवभाग्या है जब अपने परिवार जनों से इतना प्यार मिलता है विश्वास मिलता है तो मैं व्यक्ति गत्रुप से रनुभाव करता हूं कि मेरी जिम्मेदारी और अधीद बढ़ जाती है आज भी मेरे मन में यही भाव है मैं अपनी माताओं बैनों बेटियों के सामने मैं अपने युवास साथ्यों के सामने मैं अपने किसान भाई बेहनों के सामने उन्होंने जो निनने जो बढ़ चड़कर के समर्थन दिया है इसके लिए मैं उनके सामने नत्मस्तक हूँ इस चुनाओं में बेश को जातियों में बाटने की बहुत कोशिश हुई लेकिन मैं लगातार कह रहा था कि मेरे लिए देश में चार जातियां ही सबसे बड़ी जातियां है और जब मैं चार जातियों की बात करता हूँ हमारी नारी शक्ति हमारी युवा शक्ति हमारे किसान और हमारे गरीब परिवार इन चार जातियों को ससक्त करने से ही बेश ससक्त होने वाला है आज हमारे ओबी सी साथी इसी वर्ग से आते हैं आज बड़ी संक्तिया में हमारे आदिवासी साथी इसी वर्ग में आते हैं और इन चुनावों में इन चारों जातियों ने भाजपा की योजनाओं और भाजपा के रोड मैप को लेकर बहुत उत्सा दिखाया है आज हर गरीब कह रहा है वो खुद जीता है आज हर वंचित के मन में भावना है कि चुनाव वो खुद जीता है आज हर किसान यही कहता है यह चुनाव हर किसान जीता है आज हर आदिवासी भाई बेन यह सोच कर खुछ है कि उसने जीसे वोड दिया वो विजय उसकी अपनी है आज हर फर्स टाइम वोटर बड़े गर्व के साथ कह रहा है कि मेरा पहला वोट मेरा विजय का कारण बना है इसी जीत में हर महिला अपनी जीत देख रही है इसी जीत में बैतर भविस्त का सपना देखने वाला हर युवा अपनी जीत देख रहा है हर वो नागरिक इसे अपनी सफलता समझ रहा है जो 2047 में भारत को एक विक्सित राष्ट देखना चाहता है साथियों मैं आज विशेश रुप से देश की नारी शक्ति का अभिनंदन करूँगा रेलियों में मैं अक्सर कहता था कि इन चुनावों में नारी शक्ति ये ठान कर निकली है कि भाजपा का पर्चम लहराएगी और जब देश की नारी शक्ति किसी का सुरक्षा कवच बन जाए तो कैसी भी ताकत उसे नुक्सान नहीं पहुचा सकते आज नारी शक्ति बंदन अधिनियम ने देश की माताओ बेहनों बेटियों के मन में नया विश्वास जगाया है आज देश की हर महिला में ये भरोसा जगा है कि भाजपास सरकार में उनकी सक्रिय भागिदारी को नहीं बुलंदी मिलने वाली है आज हर बेहन बेटी को साप साप लगता है कि बीजेपी ही नारी गरिमा नारी सम्मान नारी सुरक्षा की सबसे बड़ी गारंटी है उन्होंने देखा है कि बीते दस वर्सों में भाजपाने उन्तक टॉयलेट बिजली गैस नल से जल बैंक में खाते ऐसी बुनियादी सुविदाएं पहुंचाने के लिए कितनी इमानदारी से काम किया है आज वो देख रही है कि कैसे बीजेपी घर परिवार में समाज में उनकी आर्थिक भागीदारी बढ़ाने के लिए उन्हें रोजगार स्वरोजगार कि नए अवसर देने के लिए निरंतर काम कर रही है नारी शक्ति का विकास बीजेपी के विकास मॉडेल का एक महत्वपून स्तंब भी है और इसलिए इन चुनावों में महलाओने बहनों बेटियों ने एक प्रकार से भाजप का के विजय की पूरी जिम्मेवारी अपने हाथ में उठा ली थी और भरपूर आशिरवाद दिया है मैं आज पूरी विनम्नता से देश की हर बहन बेटी को यही कहूंगा कि आप से जो वाइदा बीजेपी ने किये हैं वो शत्र प्रतिशत पूरे किये जाएंगे और ये ये मोदी की गारंटी है और मोदी की गारंटी यानी गारंटी पूरा होने की गारंटी साथियों चुनाव नतीजों ने एक और बात स्पस्ट की है बेश का जुआ सिर्फ पर सिर्फ विकास चाहता है जहां भी सरकारों ने युओं के खिलाब काम किया हैं वो सरकारे सत्ता से बहार हुई हैं चाहे राजस्तान हो चत्तिजगड़ हो या तेलंग ना हो ये सारी सरकारे पेपर लीक और भरती गोटालों के आरोपों में गिरी हुई थी परणाम यह हुआ कि इन तीनों ही राज्यों में सत्ता में बैटे दल अब सरकार से बहार है आज देश के युवा में ये भरोसा लगातार बढ़ रहा है कि बीजेपी ही उसकी आकांग शायद समझती है उसके लिए काम करती है बेश का युवा ये जानता है कि बीजेपी की सरकार युवा हितेशी होती है युवाओं के लिए नए आउसर बनाने वाली होती है साथियों आज देश का आदिवासी समाज में अब खुल कर अपनी बात रख रहा है ये वो आदिवासी समाज है जो कॉंग्रेस की नीतियों की वजह से साथ दसक तक पीछे रहा है जिसे आउसर नहीं दिये गए इनकी जनसेंग के आज दस करोड के आसपास है हमने गुजरात के चुनाव परणामा में यह देखा है जिस कॉंग्रेस ने आदिवासी समाज को कभी पूछा तक नहीं उस आदिवासी समाज ने कॉंग्रेस का सफाया कर दिया यही भावना आज हमने MP 36 गड़ और राजस्थान में भी देखी है इन राज्यों की आदिवासी अंचल की सीटों पर कॉंग्रेस का सुप्रा साफ हो गया है आदिवासी समाज आज विकास के लिए आकांग्षी है और उन्हें बरोसा है कि इस आकांग्षा को सिर्फ और सिरफ भाजपा सरकार ही पूरा कर सकती है मेरे परिवार जनों मैं आज हर राज्य के भाजपा कायरकरताओं की भी सराना करूंगा भूरी भूरी प्रसंसा करूंगा भाजपा और कबल के प्रती आपकी निष्ठा आपका समर्पन अतुन्निय है डबल इंजिन सरकार का मेसेज आपने पूरी मांदारी से जन जन तक पहुँचाया इसी का प्रणाम आज हमें मिल रहा है हमारे राष्टिय देख्षे नद्दाजी जिस प्रकार अपनी नीती रणदीती को अमल में लाए कि विजय उसका भी पन्नाम है और चुनाव के धर्म्यान उनके परिवार में एक दुखत घटना घटी लेकिन उसके बावजुद भी नद्दाजी भारतिय जनता पार्टी के काहरकरता के रूप में दिन रात डटे रहे साथियों राज नीती के इतने वर्षों में मैं हमेशा भविश्य मानियों से दूर रहा मैं कभी बादे बादे और बड़ी बड़ी गोज़नाएं नहीं करता हूं इतने साल हो गए कभी नहीं करता हूं लेकिन इस बार चुनाव में मैंने अपना ये नियम भी तोड़ा था मैंने राजस्थान में मावजी महराज को प्रणाम करते हुए उनी की धर्ती पर ये भविश्य मानी की थी कि राजस्थान में कॉंग्रेस सरकार लोट करके नहीं आएगी मैं भविश्य बेदता नहीं हूं लेकिन मेरा राजस्थान के लोगों पर भरोसा था वहां की जनता पर भरोसा था और आज हम नतीजे देख रहे हैं मज्य प्रदेश ने भी हमें फिर दिखाया है कि भाजपा के सेवा भाव का कोई विकल्प नहीं है दो दसक से वहां भाजपा की सरकार है और इतने वर्षों के बाद भी भाजपा पर भरोसा लगातार मजबूती हो रहा है 36 गड़ के परिवार जनों को तो मैं जब मैं वहाँ चुनाव सभाव में गया तो मैं खुदी पहली सभा में 36 गड़ के चुनाव की पहली सभा में मैंने खुद कहा था मैं आप से कुछ मांगने नहीं आया हूँ मैं तो आपको तीन डिसंबर के बाद सरकार बनेगी तो सपत समारू में निमंत्रन देने के लिए आया 36 गड़ के परणाम से साफ है कि हर परिजन ने उस बात को स्विकार किया है मैं तेलंगरा की जनता और तेलंगरा की भाजपा कायर करताओं का विशेस आभार व्यक्त करता हूँ हर चुनाओं में तेलंगरा में भाजपा का ग्राप लगातार बढ़ रहा है मैं तेलंगरा के लोगों को ए विश्वाद दिलाता हूँ कि बीजेपी आपकी सेवा में कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ेगी भारतिय जनतापार्टी तेलंगरा अभीवृत्ती कोसम एल्ला पुडुपनी चेंत तुने उटुंडी तेलंगरा तो माको चाला मंची अनुबन्धम उंडी मेरे परिवार जनो इस चुनाओ परणाम की गुण्ज सरफ MP, राजस्तान और 36 गर तक सीमित नहीं रहेगी इन परणामों की गुण्ज दूर तक जाएगी पूरी दुनिया में इन चुनाओ परणामों की गुण्ज सुनाई देगी ये चुनाओ परणाम भारत के विकास पर भरोसा दुनिया के भरोसे को और बजबूती देगा ये चुनाओ परणाम दुनिया भर के निवशकों को भी नया विश्वास देगा भरोसा ये कि आजादी के अमरितकाल में विक्सीत भारत का जो संकल्प हमने लिया है उसे जनता जनार्दन का लगातार आशिरवाद मिल रहा है आज दुनिया देख रही है कि भारत का लोकतंत्रा और भारत का वोटर दोनों कितने परिपक्व है कितने मैच्चौर है आज दुनिया देख रही है कि भारत की जनता पूर्ण अब्भामत के लिए स्थीर सरकार के लिए सोच समझ करके वोट कर रही है साथियों भाजपाने सेवा और सुसासन की राजनीतिका नया मोडल देश के सामने प्रस्तूत किया है हमारी नीती और निर्णों के मूल में शिर्फ पर सिर्फ देश है देश वासी है भारत माता की जय यही हमारा मंत है इसलिए भाजपा सरकारे सिर्फ नीतिया नहीं बनाती बल्कि हर हकदार हर लाभारती तक वो पहुंचे यह भी सुनिश्चित करती है भाजपा पर्फॉर्फॉर्फॉर्मंस और डिलीवरी की राजनिती देश के सामने हकिकत बन करके लेकर क्या आई है भारत का मद्दाता जानता है कि स्वार्थ क्या है जनहीत और राष्टहीत क्या है दूद का और पानी का भेद देश जानता है जैसे तैसे जीतने के लिए हवाई हवाई बाते करना और लोब लालच की गोठनाए करना ये मतदाता पसंद नहीं करता मतदाता को उसका जीवन बहतर करने के लिए एक स्पस्ट रोड मैप चाहिए एक विश्वस्नित्य चाहिए एक बरोसा चाहिए भारत का वोटर ये जानता है कि जब भारत आगे बढ़ता है तो राज्या आगे बढ़ता है हर परिवार का जीवन बहतर होता है इसलिए वो बीजेपी को चुन रहा है लगातार चुन रहा है और कुछ लोग तो कह रहे हैं कि आज की इस हैट्रिक ने 24 की हैट्रिक की गारंटी दे दी है कि आज के जना देश ने ये भी साबित किया है कि ब्रस्ताचार तुष्टिकरन और परिवार बात को लेकर देश के भीतर देश के हरनागरिक के दिल में जीरो टॉलरंस बन रही है आज देश को लगता है कि इन तीन बुराईयों को खत्म करने में अगर कोई प्रभावी है तो वो भाजपा ही है भाजपा की केंद्र सरकार ने देश में ब्रस्ताचार के विर्द जो अभ्यान छेट रखा है उसको भारी जन समर्थन मिल रहा है यह उन्दलों उन्नेताओं को वोटर की साप साप चेतावनी है जो ब्रस्ताचारियों के साथ खड़े होने में जराबी शर्मन वह नहीं करते हैं उन्हों लोगों को देश की जनता ने आज साप साप संदेश दे दिया है और ऐसे लोग जो बांती बांती के तरकों से ब्रस्ताचारियों को कवच देते हैं कवरब करने की कोशिज करते हैं ऐसे लोग जो ब्रस्ताचार पर कड़ा प्रहार करने वाली जांच एजंसियों को बदनाम करने में दिन राज जुटे हुए है वे समझने ये चुनाव नतीजे ब्रस्ताचार के खिलाब लड़ाई का भी जन समर्थन है ये चुनाव नतीजे कॉंग्रेस और उसके गमन या गड़ बंदन के लिए भी बहुत बड़ा सबक है सबक यह है कि सिर्फ कुछ परिवारवादियों के मंच पर एक साथ आ जाने से फोटो कितनी अच्छी निकल जाए देश का भरोसा नहीं जीता जाता बेश की जंता का दिल जितने के लिए राष्ट सेवा का जजबा होना चाहिए और गमन या गड़ बंदन में रती भर भी वो नजर नहीं आता है गाली गलोच निराशा नेगेटिविटी एक गमंडिया गड़ बंदन को मेडिया की हेडलाइन जरूर दे सकती है कि लेकिन जनता के दिल में स्थान नहीं दिला सकती है कि साथियों कि आज के ये नतीजे कि उन ताकतों को भी चेतावनी है कि जो प्रगती कि और जनकल्यान की राजनीती के खिलाप खड़े रहते हैं कि जब भी विकास होता है कि कॉंग्रेस और उसके साथ ही विरोध करते हैं कि जब हम मंदे भारत ट्रेन लांच करते हैं तो कॉंग्रेस और उसके साथ ही उसकी मजाग उडाते हैं प्रगतन में रुकावट डालने की कोशिश करते हैं ऐसी सभी पार्टियों कि ऐसी सभी पार्टियों को आज गरीबों ने चेतावनी दी है सुदर जाइए वरना जनता आपको चुन चुन करके साफ कर देगी आज ऐसी पार्टियों के लिए सबक है कि केंद्र सरकार की गरीब कल्यार की योजनाओं और उनके लिए भेजे जहरा है फंड के बीच में आने की कोशिश मत करो यह जनता का आदेश है वरना जो बीच में आएगा उसे जनता हटा देगी लोग तंत्र गहित में मेरी कॉंग्रेस और उसके साथ्यों को नम्रता पुर्वक सला है कृपा करके ऐसी राजनिती न करें जो देश विरोधी ताकतों को बल दे जो देश को बाटना चाहते है ऐसे लोगों को मजबूती दे जो देश को कमजोर करने वाले विचारों को गती दें कि साथ्यों कि आज भारत की अर्थ ववस्ता का हर पहिया कि पूरी गती से घूम रहा है कि कुछ लोग कह रहे थे कि विश्व में मंदी का असर भारत पर पड़ेगा लेकिन भारत ने हर आकलन से कहीं बहतर प्रदर्शन किया आज भारत दुनिया की सबसे तेजी से विक्षिद होती आर्थिक ताकत है आज भारत का आत्म विश्वास भारत के लोगों का आत्म विश्वास अभूत पूर्वस्तर पर है आज भारत में आज देश में record GST collection हो रहा है कुरुशी उत्पावन के नए record बन रहे हैं भारत के शेर मार्केट पर बरोसा चरम पर है आज भारत के निर्यात के नए record बन रहे है UPI transaction के नए record बन रहे हैं त्यहारों में खरीद के नए record बन रहे हैं गाड़ियों के शेल के नए record बन रहे हैं आज भारत में cement production बढ़ रहा है कोईला प्रोड़क्शन बढ़ा है आज भारत में steel उत्पादन बढ़ा है बिजल उत्पादन बढ़ा है दुनिया भर की कंपनिया भारत में बेनिफेक्टरिंग के लिए आतूर है हवाई आता करने वालों के संख्या उच्छतम सर्पर है होम लोन की में भी उस सेक्टर में भी बहुत अधिक पुर्ति देखी जा रही है साथ यो आज भारत का फिजिकल इंट्रा सेक्टर पूरी तरह से ट्रांस्वर्म हो रह भारत के रेल आज अपने ट्रांस्फर्मेशन के सबसे बड़े जौर से गुजर रही है आज देश में नए रेल वेस्टेंज बन रहे हैं आधुनिक ट्रेने आ रही हैं गती नहीं है संकल्प नहीं है और मैं देश वाच्छों को कहना चाहता हूं हर देश वाच्छों को कह अग्यदीत करना चाहता हूं और मैं मेरे ट्रैक रेकोर्ड के आधार पर कहना चाहता हुँ अग taxi मांदरि से कहना चाहता हूं में आपके सपने मेरे लिगया है आपके सपने वो मेरा संकल्प है आपके सपनों को पूरा करने के लिए जो मेरा संकल्प है वो मेरी साधना भी है मेरी तपस्या भी है साथियों भारत का डिजिटल इंफ्रसेक्टर दुनिया में स्रिष्टता की तरफ बढ़ रहा है भारत आज दुनिया में 5G नेटवर्क के मामले में अग्रणी देश में पहुंच चुका है आज भारत में गाउं गाउं तक अप्टिकल फाइबर पहुंच रहा है आज देश के सोचल इंफ्रसेक्टर पर भी अभुत्पुर्व गती से काम हो रहा है हर गरीब को मुप्त राशन वाली योजना अगले 5 साल के लिए बढ़ा दी गई है बाजपास सरकार में चार करोड गरीब परिवारों के पक्के गर बन चुके हैं हम हर गरीब परिवार को पक्की छत देने के संकल पक्की के और तेजी से बढ़ रहे हैं है गर गर नल से जल यह भ्यान तेज गती से चल रहा है आज देश में रिकॉर्ड गती से नए अस्पताल बन रहे हैं मेडिकल कॉलेज बन रहे हैं कॉलेज और यूनिवर्सिटी के संक्या बढ़ रही है साथ यूँ आज भारत आगे बढ़ रहा है भारत का नागरिक आगे बढ़ रहा है भारत के लोग इस मोमेंटम को बनाय रखना चाहते हैं अब इससे पीछे नहीं हटना है और पीछे हटना यह मोदी के तो कभी स्विकार नहीं हो सकता है भारत के लोग stability चाहते हैं स्थाइत्व चाहते हैं भारत के लोग विखसित भारत की आत्रा को गती देना चाहते हैं मैं देश के प्रत्यक युवा को आवान करता हूं वो विखसित भारत का अमबेसडर बने वो विखसित भारत के संकल्पों का नेत्रत्व करें मैं भाजबा कायर करता हूं से भी कहूंगा प्रत्यक भाजबा कायर करता हूं नमो एप पर जाएं और कम से कम दस लोगों को विखसित भारत का अमबेसडर बनाएं हमें आज एक ऐसी पीड़ी तैयार करनी है जिसका सपना हो विक्सित भारत जिसका संकल्प हो विक्सित भारत जिसकी साधना हो विक्सित भारत जिसका समर्पन हो विक्सित भारत साथियों विक्सित भारत के निर्मान के लिए ये बहुत जरूरी है कि कोई भी नागरिक कोई भी नागरिक पीछे नहीं छूटे इन चुनावों मैंने लगातार कहा है कि हर लाभारती तक पहुँचकर भाजबा सरकार उसे सरकारी योजनाओं का लाब देगी इसके लिए केंद्र सरकार ने चौदा नमंबर यानि जन जातिय गवरव दिवास यानि भगवान बिर्शा मुंडा की जैनती से विक्सिद भारत संकल पर यात्रा शुरू की है योजनाओं से वंचित लोगों को जोड़ने के लिए सरकार खुद लोगों के दरवाजे पर दस्तक दे रही है जिन जेत्रों में यात्रा पहुंच रही है वहाँ लोग खुश्या मना रहे हैं कि मोदी की गारेंटी वाली गाड़ी हमारे गाओं आ रही है मैं आज विजे के इस समारों से हर विजे भी कारकरताओं को सला दूँगा आगरे करूँगा अब आज से आपको मोदी की गारेंटी वाली इस गाड़ी के आगे आगे चलना है मोदी की गारेंटी वाली गाड़ी देश की सफल्था की गारेंटी बनेगी और ये भी मोदी की गारेंटी है और आपको एक बात और याद रखनी है जहां जहां दूसरों से उम्मित खत्म होती है वहां से मोदी की गारेंटी शुरू होती है मेरे परिवार जनों विधान सबाचुनाव के नतीजों ने पोजिटिव एनर्जी का एक ऐसा प्रवाह शुरू किया है जिसे आज पुरा देश महसूस कर रहा है इस शक्ति ने विक्सीज भारत के लिए तयार हुई नीव को और मजबूत कर दिया है हमें ये उर्जा बनाय रखनी है हमें ये शक्ति बढ़ाते रहना है हमें 140 करोर भारतियों के विश्वास को जगाए रखना है हमें जन जन को अपने साथ जोड़ना है हमें हर मन को समझना है हमें सब को साथ लेकर चलना है हमें हर एक को अमरित कान की विकाज यात्रा का साथ ही बनाना है जो हमसे दूर है हमें उनके पात पहुंचना है जिने संदे हैं हमें उनमें भरोसा जगाना है भाजपा के कायर करताओं पर जिम्मेदारी और बढ़ गई है क्योंकि नकारात्मक शक्तियां अब तेजी से एक जुड होने का प्रयास करेगी देश को बांटने वाली ताकतें अभेडी चोटी का जोर लगाएगी समाज में खाई पैदा करने वाले अम नए मोके तलासेंगे हमें उनसे मुकाबला भी करना है उनके फेक नेरेटिव को जवाब भी देना है लेकिन उससे बढ़कर हमें जनता के यकीन को बनाए रखना है साथ्यों उत्सा और उमन के इस्वातावर के बीच मेरी आदत छूडती नहीं है तो मैं फिर यह तो करता ही रहता हूँ क्यों मैं कि मुल तह संगड़न से निकला हूँ तो स्वाभाव मेरा जाता नहीं मैं आज पूरा दिन टीवी पे क्या चल रहा था जादा समय नहीं दे पाया देख नहीं पाया क्योंकि मैं हमारे जो भारत का पूरवी समुद्री तठ है वहाँ साइकलोन की संभावना नजर आ रही है ज़रा तीजी की संभावना नजर आ रही है और इसलिए विजे के महत्सों में भी मैं तो यही कार्यकरताओं से कहूंगा हमें साइकलों मिचों से भी सतक रहना है बंगाल की खाड़ी से सटे तकी इलाकों में इसका प्रभाव पढ़ सकता है केंद्र सरकार लगातार इस पर राज्य सरकारों से संप्रक में है उनकी हर संबव मदद भी कर रही है मैं तमिल नाडू पूरीचेरी पूरीचा और खास तोर से आंदर प्रदेश के भाजपा कारकरताओं से भी कहूंगा कि राज्य सरकार बले ही किसी भी दलकी हो आप पूरी शक्ती से राहत और बचाव काम में जुड़ जाना प्रशाशन को पूरा साथ देना और यही एक समर्पीद भाजपा कारकरता के समस्कार होते हैं हमारे लिए दल से बड़ा देश है हमारे दिल से भी बड़ा हमारा देश वासी है साथियों सब के प्रयास से ही हमने अपने संकल्पों की सिद्धी कर सकते हैं मुझे देश की अमरुत पीड़ी पर बरोसा है हमारा लक्ष एक है साधना एक है सपना एक है भारत विक्सत होकर रहेगा इसी भी समास के साथ मैं फिर एक बार सभी मत दाताओं का बिनंदन करता हूँ जो भी विजई हुए है उनको शुप कामना ही देता हूँ और हम सब मिल करके देश के सामान ने मानुवियासा पैक्षाओं को पूरा कर पाएं मैं आप सब कायर करता हूँ को आपके माध्यम से माधान में जो लोग महनत कर रहे थे उन सब को रजई से बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद